नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक शर्मा अपने इस YouTube channel PPC learning में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा इस वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और टॉपिक का नाम क्या है, अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। देखिए, हमने जो सीरीज स्टार्ट की है उसमें हम अब तक पढ़ चुके हैं सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, फिर इसमें संशोधन हुए सत्रह सौ इक्यासी में, फिर सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, फिर सत्रह सौ छियासी का संशोधन अधिनियम, ये गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस की जो दो शर्तें थी उनको मानने के लिए लाया गया था। और फिर इसके बाद चार चार्टर एक्ट आए जिनमें से हम तीन पढ़ चुके हैं। पहला सत्रह सौ तिरानवे में, फिर बीस बीस साल का डिफरेंस अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस और आज हम पढ़ेंगे अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। इन सभी से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाई है और उन वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ एक बार उन वीडियो को भी जरूर देखिए और उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। इस वीडियो में हम जो पढ़ेंगे, ये जो बातें हम पढ़ेंगे, इनको हम पिछली वीडियो से, मतलब कि जो पिछले चार्टर एक्ट थे उनसे रिलेट करके पढ़ेंगे ताकि आप इनको आसानी से रिलेट करके याद रख सकें। सबसे पहला, अधिकारियों के लिए खुली प्रतियोगिता शुरू। सिविल अधिकारियों के लिए, सिविल सेवकों के लिए खुली प्रतियोगिता शुरू कर दी गई अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट से। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में कि जो सिविल सेवक थे उनके लिए खुली प्रतियोगिता, खुली परीक्षा होनी चाहिए, ऐसी मांग उठ रही थी। लेकिन उस समय कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने इसका विरोध किया था, जिस कारण से ये मांग पूरी नहीं हुई थी। लेकिन अब ये मांग मान ली गई और सिविल सेवकों के लिए भी खुली प्रतियोगिता शुरू हो गई। फिर कंपनी को शासन का अधिकार दिया गया। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, हमने सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट में पढ़ा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में बीस साल के लिए शासन का अधिकार दिया गया। फिर अठारह सौ तेरह वाले में भी पढ़ा कि बीस साल इनका अधिकार और बढ़ाया गया। अठारह सौ तैंतीस में भी पढ़ा कि बीस साल इनका शासन का अधिकार और बढ़ाया गया। लेकिन अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में क्या कहा गया, कंपनी को कहा गया कि आप भारत पे शासन कर सकते हैं, लेकिन समय नहीं बताया गया। मतलब ये नहीं कहा गया, पिछले जैसे तीन चार्टर एक्ट से कहते आ रहे थे ब्रिटिश पार्लियामेंट कि आपको बीस साल शासन करना है, इनको कोई समय नहीं बताया गया। तो इससे आप क्या समझ सकते हैं कि ब्रिटिश सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में शासन तो करने दिया लेकिन समय नहीं बताया। मतलब कभी भी उनका शासन समाप्त हो सकता है। पहले तो उन्होंने बोला हुआ था कि आप बीस साल शासन कीजिए, पिछले तीन चार्टर एक्ट से वह बोलते आ रहे थे, लेकिन अठारह सौ तिरपन में उनको शासन का अधिकार तो दिया लेकिन उनके लिए अवधि निश्चित नहीं की कि इतनी अवधि तक आप शासन करेंगे। परिषद को विधायिका एवं कार्यपालिका में बांटा गया। देखिए, हमने सत्रह सौ तिहत्तर को रेगुले-, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या पढ़ा था कि गवर्नर जनरल की परिषद होती थी पहले उसमें चार सदस्य थे, फिर हम पढ़ते गए उसमें कुछ चेंज हुए, फिर 1833 वाले में हमने पढ़ा था कि उसमें एक विधि सदस्य भी जोड़ा गया। इसमें क्या कहा गया है कि जो परिषद थी उसको विधायिका एवं कार्यपालिका में बांटा गया। अब विधायिका का क्या मतलब है आप अच्छी तरह से जानते हैं कि जहां पे कानून बनते हैं, और कार्यपालिका का क्या मतलब है कि जो उन कानूनों को इंप्लीमेंट करते हैं। तो इसको बांट दिया गया, परिषद को विधायिका के कार्य अलग दे दिए गए और कार्यपालिका के कार्य अलग कर दिए गए। फिर फोर्थ पॉइंट, गवर्नर जनरल की काउंसिल के छह सदस्यों में से चार सदस्य प्रांतों से। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि जो गवर्नर जनरल की परिषद थी उसमें अब क्या कहा गया कि जो उसके छह सदस्य है उनमें से चार सदस्य प्रांतों से होंगे, उसमें छह नए सदस्य जोड़े गए और वो जो छह सदस्य जोड़े गए उनमें से जो चार सदस्य थे वे प्रांतों से थे। तो अब तक पिछली वीडियो से हम पढ़ते आ रहे थे कि तीन प्रांत होते थे। कौन कौन से तीन प्रांत थे? बंबई, बंगाल और मद्रास। लेकिन यहाँ पे आपको याद रखना है आगरा भी प्रांत था। अब आप कहेंगे आगरा कैसे प्रांत बन गया, तो आप खुद सोचिए, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में अपना शासन बढ़ाती आ रही थी तो फिर एक प्रांत आगरा भी बन गया। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है विकेंद्रीकरण की मांग शुरू। पिछले सारे चार्टर एक्ट से हमने क्या पढ़ा, देखिए 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में मैंने आपको बताया था कि जो बंगाल का गवर्नर था उसकी पोस्ट का नाम बदल के कर दिया गया बंगाल का गवर्नर जनरल, और उसको शक्तियां और ज्यादा दे दी गई। सत्रह सौ तिरानवे में भी हमने पढ़ा उसकी शक्तियां और बढ़ाई गई। 1786 में जो गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस बन के आया उसकी शक्तियां तो भी बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई, उसकी जो शर्तें थी वो भी मान ली गई थी। तो वहां पे क्या हो रहा था, केंद्रीकरण चल रहा था, मतलब किसी एक ही पद को ज़्यादा ताकतवर बनाया जा रहा था, और वो पद कौन सा था, गवर्नर जनरल का पद। और 1833 के चार्टर एक्ट में क्या बोल दिया गया, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि अब तक हम बोलते आ रहे हैं बंगाल का गवर्नर जनरल, लेकिन अब बंगाल का गवर्नर जनरल नहीं, अब जो बंगाल के गवर्नर जनरल का पद था उसको बोला जाएगा भारत का गवर्नर जनरल। तो इस बात से आप क्या समझते हैं कि मतलब जो सारी की सारी शक्तियां थी वो और ज्यादा बढ़ाई गई गवर्नर जनरल की पोस्ट की, उसको और ज्यादा अधिकार दिए गए। लेकिन अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के समय क्या हो रहा था, विकेंद्रीकरण की मांग शुरू हो रही थी। मतलब कि जो दूसरे प्रांत थे उनमें भी जो गवर्नर थे वो भी कह रहे थे कि आप सारी की सारी शक्तियां इसको ही क्यों दे रहे हो, हमें भी कुछ शक्तियां दीजिए। कि वो कह रहे थे कि शक्तियों का बंटवारा कीजिए। तो आप इस पॉइंट को समझ गए होंगे। और फिर अगला पॉइंट है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के सदस्य 24 से 18 कर दिए गए, मतलब क्या, इनकी संख्या घटाई गई। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में हमने पढ़ा था कि कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों की जांच के लिए भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी शासन कर रही थी, तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने उसके कार्यों की जांच के लिए एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स नाम की संस्था बनाई थी जिसमें 24 सदस्य थे। लेकिन अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में 24 सदस्यों की बजाय सदस्य संख्या कम करके 18 कर दी गई।
ये हम पढ़े थे कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बनाई गई थी। काम क्या था हम पिछली वीडियो में इसको समझ चुके हैं। विधि सदस्य को पूर्ण दर्जा दिया गया। इस आज की वीडियो में भी मैंने इस बात का जिक्र किया था विधि सदस्य का, तो इस पॉइंट को आप समझ लीजिए। 1833 के चार्टर एक्ट में हमने क्या पढ़ा कि जो गवर्नर जनरल की परिषद थी उसमें एक विधि सदस्य जोड़ा गया, और पहला विधि सदस्य कौन था? मैकाले। हम पिछली वीडियो में बात पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि जो ये विधि सदस्य जोड़ा गया था मैकाले, उसको उतनी शक्तियाँ नहीं थी जितनी बाकी सदस्यों को शक्तियाँ थी। लेकिन यहाँ पे जो विधि सदस्य था उसको भी सारी की सारी शक्तियाँ दे दी गई जो बाकी सदस्यों को दी गई। आप एग्जाम्पल के तौर पे समझिए कि जो विधि सदस्य था 1833 के चार्टर एक्ट में जो जोड़ा गया उसको मत देने का अधिकार नहीं था और बाकी सबको था। तो अगर आपके पास मत देने का अधिकार मतलब फैसले में पार्टिसिपेट करने का अधिकार ही नहीं है तो आपकी शक्तियां बहुत कम है। लेकिन यहाँ पे उसको सारी की सारी शक्तियां दी गई कि जितने बाकी सदस्यों की शक्ति है उतनी ही विधि सदस्य की जो विधि जो सदस्य है उसको भी उतनी ही शक्तियां दी गई। तो ये 1853 का चार्टर एक्ट है जो आज की वीडियो में हमने समझा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।